दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे भी CA Office यान की Chartered Accountant के Office में क्या-क्या वरक किया जाता है तो दोस्तो इस टाइप के Questions काफी सारे लोग अक्सर पूछते रहते हैं और काफी सारे लोगों के Mind में भी ये बात रहती है भी जो CA का Office होते है वहाँ पर Accounting से Related या फिर Tax Compliance से Related क्या-क्या वरक किया जाता है तो दोस्तो आज की वीडियो में हम ये सारी बाते हैं Practically Discuss करेंगे भी CA के Office को जोइन करने से पहले क्या कुछ सीखना पड़ता है क्या Tally सीखने के लिए हम CA के Office को जोइन कर सकते हैं टैली से Related CA के Office में क्या-क्या वरक किया जाती है या Tally सीखने के बाद CA के Office को जोइन करना चाहिए तो ये सारी बाते आज हम इसी वीडियो में Practically Discuss करेंगे तो दोस्तो अगर आपके माइंड में भी इसी टाइप के लेकर कोई क्यूश्चन है CA के Office में किस टाइप की वरकिंग होती है क्या CA के Office को जोइन करना चाहिए तो अगर आज की वीडियो को एंड तक आप Complete देख लेते हो तो सारी कहानी आपको समझ में आ जाएगी भी CA के Office में किस-किस टाइप की वरकिंग करी जाती है तो दोस्तों हर एक Chartered Accountant आप वो अपने Profession को अलग अलग टाइप से मेंटेन करते हैं क्योंकि अगर आपने देखा होगा इस CA के Office में इस टाइप की वरकिंग होती है तो हो सकता है सेम प्रोसेस किसी दूसरे के Office के अंदर भी हो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है हर Chartered Accountant आपने Profession को अपने तरीके से मेंटेन करते हैं तो क्या कुछ रहता है CA के Office में इसलिए इस वीडियो को आप एंड तक complete जुरूर देखना वीडियो गर आपको अच्छी लगे तो जुरूर लाइक कर देना दोस्तों के साथ share भी कर देना अगर आप मारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जुरूर अन कर लेना क्योंकि हम आपके लिए इस चैनल पर टेली प्राइम सॉफ्टवेर और वीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेर की प्रैक्टिकल वीडियो कंटिन्यू अप्रोड करते रहते हैं तो नमस्कार दोस्तों मैं हूँ मौनसुथार और आप सभी दोस्तों का हमारी यूट्व चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है तो शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं exception of the chartered accountant के ओपिस में और enzyme BACK हम करें तो क्या work होता है तो दोस्तों जो CA person होता है यान कि जो chartered accountant होता है वो non- dividend corporation की audit करने के लिए authorized क्या वया प intelligence होता है चाहिए वो internal audit की बात हो चाहिए वो onconomic audit की बात हो तो यानकि अगर हम first primary position की यानकि पहले point की अगर हम बात करें तो जो Chartered Accountant का जो main work होता है भी वो होता है भी चाहिए वो government corporation या non-government corporation की जो books of accounts है उसकी audit करना यानकि जो corporation है यानकि जो भी company है जिस company में accounting work करी है और वो company audit के दायरे में आती है तो क्या उन्होंने जितने भी accounting work करी है जितने भी transaction उन्होंने करी है क्या उन सभी transaction को government के act के तैत ध्यान में रखते वे सारी transaction करी है कोई extra कोई expenses है या extra कोई income है या ऐसी कोई income है जो को मलब TDS है जो deductible करने से उनसे किसी से रह गया वो properly GST मलब maintain है कि निया यानि कि internal से मलब account से related जो भी मलब error होती है उनको rectify करना उनकी गलतियों को पकड़ना एक chartered accountant का काम होता है में अब हम बात करते हैं भी हर accountant के office में अलग-अलग working किस परकार होती है तो दोस्तों हर एक chartered accountant अपने profession को अपने तरीके से maintain करते हैं कैसे करते हैं अब एक chartered accountant ऐसा है जो केवल और केवल audit purpose से ही अपने office में working होती है यानि कि सारा का सारा काम audit का ही होता है और या फिर जिन company के audit करते हैं उनकी income tax return की filing वो करते हैं और कई ऐसे भी office होते हैं जहांपर audit का काम तो है यही वो तो primary काम उनका वही है उसके अलावा वो अलगलग companies की books of accounts भी maintain करते हैं यानि कि party की accounting भी maintain करते हैं वही काम उनका accounting का भी वही काम देखते हैं tax compliance related जो भी working होती है वो भी वो उसी CA की office में maintain होती है तो यानि कि अब एक CA का office तो हो गया जहांपर आपको केवल आपकी audit से related ही work किये जाएंगे और एक ASS यह होगा जहांपर आपकी company की books of accounts को भी maintain कर दिया जाएगा और आपकी tax compliance है उसी को भी maintain उसी office में कर दिया जाएगा और अगर आपकी company audit के डायरे में आती है, strategy audit के डायरे में तो आपकी books of accounts की भी audit उसी CA से office में भी हो जाती है तो दोस्तों अब बात आती है, काफी सारे लोग questions पूछते हैं भी क्या tally सीखने के लिए हम CA के office को join कर सकते हैं क्या तो दोस्तों बिल्कुल कर सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है भी आप tally सीखने के लिए CA के office को join कर नहीं सकते हैं तो अगर आप CA के office को join करते हो तो वहाँ पर आपको जो भी accounting से related जो transaction होती है वो सारी की सारी आपको practically तरीके से सेखने को मिलती है तो अब ऐसे में क्या होता है भी अमाली जी किसी company में आप working कर रहे हो किसी chartered accountant का office है उस company में आप working कर रहे हो वहाँ पर वो office में मलब अलगला companies की accounting भी maintain करते हैं तो वहाँ पर उन accounting को वो आपके ज़री ही करवाएंगे तो आपको उसमें आपको practically अच्छी तरीके से अच्छा कासा knowledge मिल जाता है तो दोस्तो काफी सारी लोग question ये भी पूसते हैं भी क्या टेली सीखने के बाद office को जोईन करना चाहिए या फिर टेली सीखने के लिए office करना चाहिए तो दोस्तों दोनों बातें आपके लिए suitable हैं आपको जैसा उचित लगे अगर आपके कोई जानकारी में कोई chartered accountant का office है जहांपर कोई vacancy खाली रहती है तो आप चाहिए टेली सीखने के बाद भी जोईन कर सकते हो और या फिर टेली सीखने के लिए भी जोईन कर सकते हो दो आपको वहाँ पर जो आपने सीख है अगर वहाँ पर भी आपने practical तरीके से सीख है तो जब भी आप CA के office में जोईन करोगे और वहाँ पर आपको जो working करने को मिलेगी वो बिल्कुल सेम रहेगी अगर आपने practical तरीके से किसी institute पे टेली को या किसी other accounting software को सीख है तो अगर आ वहाँ पर आपने जो सीख है और CA के office में जो working हो रही है उसमें आपको बहुत ज़्यादा difference देखने को मिलेगा क्योंकि वहाँ पर CA के office में आपको practical accounting maintain करनी होगी और जो आपने सीख है वो आपने cable AJ software के features के बारे में जाना है आपने accounting का knowledge आपने वहाँ से नहीं लिए अगर आपने notes या किसी books के जरीए अगर आपने टेली सिखिये तो तो इसके अलावा और काफे सारे questions ये भी होते हैं पि क्या CA के office में टेली software ही यूज होता है तो दोस्तो ऐसा कुछ जुरूरी नहीं है भी हर chartered accountant है जो टेली software को ही यूज करें इसके अलावा बहुत सारे other accounting software भी ह वो अपने अपने area वाज depend करते हैं अब मालेज ये कोई chartered accountant का office दिली में है और जिन दिली में है मालब वहां पर को टेली software के अलावा जैसे busy accounting software हो गया या other कोई भी accounting software हो सकता है सबसे ज़्यादा अगर चलते हैं तो CA की office में ये मान के चलो आपको 5-7 अलग-लग type के accounting software मिल हैं क्योंकि वहां पर क्या होता है अगर कोई company मालेज जी आपकी office के अंदर टेली ज्यादा यूज होती है लेकिन आपने किसी ऐसी company की audit आप कर रहे हो लेकिन उस company ने आपको busy accounting software का data आपको send कर दिया तो CA के office के अंदर busy accounting software भी available होगा क्योंकि data check करेंगे books of accounts check करनी है total complete compliance सार accounting software होते हैं जिसमें ज्यादा तर company working अपना करती है तो वहां पर वो सारे के सारे accounting software available आपको मिल जाते हैं कई ऐसे होते हैं जो अपनी requirement के दार पर accounting software है जो company त्यार करवाती है तो ऐसी city के अंदर वो company खुद अपना जो भी चाहिए वो desktop है उनके पास चाहिए वो उनके पास laptop है वो खुद CA के office तक उनको ले के आती है और फिर वहां से उन सभी data को मलब CA के दुवारा verify करवाया जाता है जो भी हमने working करिये आप इसमें से देखो हमारी तरफ से कोई error या हमने किसी act को या किसी section को किसी rule को हमने कोई अवैड तो नहीं किया है तो ऐसी city में दोस्तों ज जैसे GST की returns file करनी है TDS की returns file करनी है TCS की returns file करनी है या फिर उसके बाद finally income tax की return file करनी है और उसके बाद में books of accounts वहां पर maintain हो रही है उसके बाद में strategy audit भी उसी office में हो जाती है तो यानि कि accounts से related और tax से related जितने भी वरक होते हैं वो सारे आपको एक office में देखने को भी मिल सकत हैं और एक office ऐसा होगा जहां पर आपको books of accounts वहां पर आपको लेकर जाना पड़ेगा उस office में maintain नहीं किया जाता वहां पर आपके केवल books of accounts को check किया जाएगा और वहां पर जो audit का काम है वो ही किया जाएगा या फिर जादा से जादा वहां पर आपकी income tax की जो return है वो file कर द जाती है तो दोस्तों I hope कि आपको CA की काने अच्छी तरीके से समझ में आगे होगी भी CA के office में किस किस टाइब के working होती है क्योंकि वहां पर जितना भी work किया जाता है वो सारा का सारा practical basis पे होता है अगर आपने टेली course किर लिए है कोई accounts का course कर लिए है आप अपना experience को और increase करना जाते हो तो आप CA की office को join कर सकते हो अगर आपके कोई जानकार में कोई office है जहां पर accounting work maintain करी जाती है तो वहां पर आप टेली सीखने के purpose से भी उनको office को join कर पाओगे इसे कि आपका जो knowledge है वो और ज़्यादा increase हो जाएगा आप taxation के बारे में अच्छी तरीके से जान स कोगे तो दोस्तों वीडियो कर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना दोस्तों के साथ शेर भी कर देना अगर आपने इस चैनल को भी तक सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ तो प्लीज वह भी कर लेना तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और टोपी के साथ